गाइस कैसे आप सभी? आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे। वेल, थोड़ा बढ़िया मैं नहीं हूँ, मेरी हेल्थ उतनी अच्छी नहीं है फ़िलहाल, इसलिए कम वीडियोस आ रहे। लेकिन जिसके बारे में बात करने वाले हैं वो है ola s1 pro, क्योंकि आप लोग के काफ़ी ज़्यादा मेल एंड मैसेजेस आ रहे कि actual range of Ola S1 Pro की है क्या। मैंने बोला भाई ऐसा सवाल क्यों पूछ रहे? तो वेल, लोगों ने बोला कि भाई आपने प्रदीप ऑन व्हील की वीडियो देखी है, ईवी ज्ञान भाई की वीडियो देखी है। मैंने बोला हाँ, इनका वीडियो मैं देखता रहता हूँ बीच बीच में, कभी कभी अगर लगता है तो मैं ज़रूर देखता हूँ। एक्चुअल में कहानी यह है कि प्रदीप ऑन व्हील की जब मैंने पूरी वीडियो देखी, जो एक्चुअल में कॉन्ट्रोवर्सी चल रही है, जिसके आजू बाजू चल रही है, देखो उसमें कंडीशन ये है कि उसने हाईवे पे चलाई है, ठीक है, उसने मोड्स चेंज किए, ऑब्वियसली दिख रहा है क्योंकि उसने टॉप स्पीड अचीव किया है उसमें, एंड उसका जो एवरेज स्पीड है वो थोड़ा ज़्यादा है। एक्चुअल में अगर 40, 50 या 55 के अंदर अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो रेंज अच्छा मिलता है, बट 56 है, that means वो कभी-कभी बहुत टॉप स्पीड पे चला रहा है, कभी-कभी वो नॉर्मल स्पीड पे चला रहा है। और आप लोगों को पता ही है 15 या कुछ परसेंट के बाद वो सीधे-सीधे एकदम नॉर्मल मोड पे आ जाता है, एकदम बेसिक मोड जो होता है उस पर आ जाता है, जिस पे आपकी स्पीड 40 से 45 नहीं होगी। तो जो आखिरी किलोमीटर्स होंगे शायद वो लास्ट जो बैटरी बची होगी उसमें कवर किया होगा। बट इसमें एक चीज़ मैं प्लस पॉइंट बोलना चाहूँगा प्रदीप ऑन व्हील के जो वीडियो में, कि अगर एक्चुअल में ऐसा रफ एंड टफ भी चलाया है, नॉर्मल भी चलाया है, दोनों चलाते हुए भी अगर 100 किलोमीटर की रेंज मिल रही है इस टाइप के व्हीकल से, फिर भी अच्छा है। अगर दूसरे व्हीकल से कंपेयर करेंगे, अगर उसमें मिक्स चलाते हो तो ऑलरेडी उसका बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो जाता है, फिर भी 135 से 100 किलोमीटर मिलना एडिक्वेट लगा। मैं ये नहीं बोलूँगा कि वो सही है, जो उन्होंने रेंज ट्राई किया वो सही है, मैं वो नहीं बोलना चाहता हूँ कि वो डिपेंड करता है कि वो राइडिंग कंडीशन कैसी है, तो उनकी राइडिंग कंडीशन वैसी है। अब उसके बाद मैसेज आता है कि ईवी ज्ञान की वीडियो देखी क्या मैंने, चलो उनकी वीडियो भी देखते हैं, उनकी वीडियो भी देखा तो उन्होंने भी सही बात की है, ऐसा नहीं है। अगर आपको Actual Range चाहिए तो आपके ड्राइविंग कंडीशन पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, ठीक है। अगर आपकी ड्राइविंग कंडीशन अगर प्रॉपर रहेगी तो रेंज आपको 110, 170 तक ईजिली मिल जाएगा, जो कि भाई रिजवान भाई टेस्ट कर रहे हैं। जो ग्रुप के बारे में आपको ईवी ज्ञान भाई ने बताया, उस ग्रुप में मैं भी एडेड हूँ, उस ग्रुप में मैं भी एक्टिव रहता हूँ, मैं देखता रहता हूँ उसमें क्या चल रहा है, क्योंकि वो ओनर्स का ग्रुप है एंड वहाँ पे ओनर्स लोग कुछ ना कुछ अपलोड करते रहते हैं, जो भी उनका फीडबैक रहता है उस व्हीकल से रिलेटेड, तो हम भी उसमें ऐड है तो उसमें भी हमको दिखता रहता है। वो भी सही है, प्रदीप वन व्हील की भी बात सही है। अब मैं ये चीज़ें हटा देता हूँ, ये दोनों की बात आपको करना है जहाँ करना है कर सकते हैं, बट एक्चुअल जो मेरी ऑडियंस काफ़ी टाइम से बोल रहे हैं कि Actual Range है क्या इस व्हीकल का, वेल, दोस्तों Actual Range जो भी निकल के आएगी वो आपके राइडिंग कंडीशन में निकल के आएगी। अगर मैं चलाऊँ, प्रदीप भाई चलाए या ईवी ज्ञान जो अपने तरुण भाई है अगर वो चलाते व्हीकल, सबकी रेंज अलग अलग आएगी। तो इसमें हम किसी चीज़ को हम ब्लेम नहीं कर सकते कि भाई वो ऐसा निकाल रहा है, वो ऐसा निकाल रहा है, मैं कैसा निकाल रहा हूँ। अगर आप ऐसा कंज्यूमर सोच रहे हैं तो मैं आपको यही बोलूँगा कि भाई एक टेस्ट ड्राइव ज़रूर लेना चाहिए आपको, और आपको वो 3 से जो 4% का जो ड्रॉप होता है ना बैटरी का, उसमें आपको नोट करना है कि एक्चुअल में रेंज क्या मिल रहा है, क्योंकि वो तीन से चार परसेंट के जो ड्रॉप हुआ है बैटरी का, उतने देर आपने चलाई है। That means आपकी राइडिंग कंडीशन वैसी है। अगर उस राइडिंग कंडीशन में जो भी आपका रेंज निकल के आ रहा है, जो आपकी टॉप स्पीड निकल के आ रही है, उस हिसाब से अगर जज करेंगे तो शायद आपका रेंज प्रदीप ऑन व्हील से ज़्यादा निकले। हो सकता है जो हमारे दूसरे यूट्यूबर भाई लोग भी वीडियो बना रहे उससे भी आपका ज़्यादा निकले, या हो सकता है उससे भी कम निकले। प्रदीप भाई का हंड्रेड निकला है तो शायद आपका नाइन्टी से भी कम निकल जाए। ये पूरा डिपेंड करता है कि राइडिंग कंडीशन कैसी है आपकी। आप ऐसे जज मत करिए कि भाई ईवी भाई ने ये पॉइंट आउट करा है, प्रदीप भाई ने ये गलत बताया। आप सब कुछ छोड़ दो, आप मेरा भी छोड़ दो, मैं भी आपको जो भी बोल रहा हूँ ना कि भाई 115 मिलेगा, 110 मिलेगा, कंपनी 135 बोल रही है, ये कंडीशन है, वो भी छोड़ दो। आप अपने पे डिपेंड हो जाओ, क्योंकि अगर आप कोई फोर व्हीलर भी लेते हैं चाहे पेट्रोल बाइक भी लेते हैं तो भाई पहले टेस्ट ड्राइव ज़रूर लेते हो ना, आपको सेटिस्फाइड होना चाहिए। अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हैं तो आप किसी की बात पे कैसे आप उस व्हीकल को परचेस कर सकते हैं, क्योंकि पैसे की बात है। अगर फ्री की बात होती है तो बात अलग होती है, हमें ऐसा समझना चाहिए। अगर आप एज अ कंज्यूमर सोचना चाहते हैं तो मैं आपको एक ही चीज़ बोलना चाहूँगा, एज अ कंज्यूमर सोच रहे हो तो भाई टेस्ट राइड लो, कोई कुछ भी बोले, आपके हिसाब से क्या रेंज मिल रही है, अगर कितना ड्रॉप हो रहा है, ये एक बार चेकआउट कर लो। अगर आपको लगता है कि हाँ इसमें ड्रॉप हो रहा है मेरे राइडिंग कंडीशन में, तो हो सकता है 135 की जगह आपको 100 मिले, शायद 110 किलोमीटर मिले। ये डिपेंड करता है आप राइड कैसे करते हैं। अगर ईवी ज्ञान वाले भाई अगर चलाते हैं और उनके कंडीशन में दिन भर वो चलाते हैं व्हीकल, क्योंकि वो चलाएंगे कभी ना कभी तो उनको ड्राइव मिल ही जाएगी जब भी डिलीवर्ड होगी, वो जब भी ड्राइव करेंगे तो मोस्ट प्रॉब्ली उनका जो रेंज होगा वो प्रदीप भाई से ज़्यादा ही होगा। अब प्रदीप भाई भी एक्चुअल में अगर 40 की स्पीड से 50 की स्पीड से चलाते हैं, ज़्यादा कुछ करते नहीं है, तो फिर उनका भी रेंज अच्छा मिलेगा। अगर आप ola electric व्हीकल भी चलाते हैं या नॉर्मल व्हीकल भी चलाते हैं तो सिटी में चलाने में एक प्रॉफिट होता है कि आपके ब्रेक्स ज़्यादा लगते हैं और रीजनरेटिव ब्रेकिंग के कारण आपकी बैटरी भी चार्ज होती रहती है और ऐसे में रेंज आपको ज़्यादा मिलता है। प्रदीप भाई ने हाईवे पे ज़्यादा चलाया है, ना कि सिटी में। तो कंडीशन डिफर डिफर होगी, आप किस कंडीशन में चलाते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ना कि प्रदीप भाई पे, ना ही ईवी ज्ञान पे, ना ही Rupam Vlogs पे। ये पूरा डिपेंड करता है आपके राइडिंग कंडीशन में। मैं किसी को भी गलत नहीं बोलना चाहता, दोनों भाई अपनी जगह पे सही है, बस आपका नज़रिया क्या है वो आपको समझना है। आपका राइडिंग क्या है, हाईवे टाइप का ज़्यादा है या आपको डिस्टेंस ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ता है, सिटी के अंदर कम चलाना पड़ता है, तो आपके लिए अलग रेंज निकल के आएगा। अगर आप सिटी में ज़्यादा चलाते हैं और आप ज़्यादा ज़्यादा 40-50 से ज़्यादा नहीं चलाते हैं तो फिर आपकी रेंज अलग आएगी। ये थोड़ा ध्यान रखना, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए before you buy this Ola S one pro. अगर आप पूछोगे कि इसकी Actual Range क्या है तो मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा, इसकी Actual Range 135 किलोमीटर जो कंपनी क्लेम कर रही है विद द कंडीशंस, अगर आप चलाते हैं तो ये कंडीशन डिफर हो जाती है, तो रेंज आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या निकालते हैं।
सिंपल सी भाषा में यही चीज़। आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आएगा, अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर देना। नो हेट फॉर ईवी ज्ञान, no hate for Pradeep on wheel, किसी से झगड़ा करने नहीं है, बस मैं एज अ कंज्यूमर को एक टिप देने आया था कि भाई आप ऐसे करके उस गाड़ी को जज करो, ना कि थ्रू अ यूट्यूबर जज करो, आप अपने से जज करो तो ज़्यादा अच्छा है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना, अच्छा तो प्लीज़ शेयर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।